दो सितंबर दो हज़ार तेईस को isro ने भारत के पहले सौर वेधशाला Aditya-L1 को लॉन्च किया। पांच महीने बाद छह जनवरी दो हज़ार चौबीस की शाम ये ऑब्जर्वेटरी पॉइंट पर पहुंच गई। उसके चारों तरफ मौजूद सोलर हेलो ऑर्बिट में डाल दी जाएगी। एल वन पॉइंट पर मौजूद आदित्य सैटेलाइट की दूरी उस समय धरती से पंद्रह लाख किलोमीटर होगी। इसके साथ ही सूरज की स्टडी कर रहे नासा के चार अन्य सैटेलाइट्स के समूह में शामिल हो जाएगा। छह जनवरी की शाम को हेलो ऑर्बिट में डालने के लिए Aditya L1 satellite के थ्रस्टर्स को थोड़ी देर के लिए ऑन किया जाएगा। इसमें बारह थ्रस्टर्स हैं। फिलहाल ये खुलासा नहीं किया गया है कि कितने और कौन से थ्रस्टर्स का इस्तेमाल होगा। ये भी फैसला कल ही होगा कि लिक्विड एपोजी इंजन भी ऑन होगा या सिर्फ थ्रस्टर से काम चल जाएगा। आदित्य को एल वन पॉइंट पर डालना एक बड़ी चुनौतीपूर्ण काम है ताकि वह सफलतापूर्वक हेलो ऑर्बिट में तैनात हो सके। इसके लिए isro को यह जानना जरूरी है कि उनका स्पेसक्राफ्ट कहाँ था, कहाँ है और कहाँ जाएगा। उसे इस तरह ट्रैक करने के प्रोसेस को ऑर्बिट डिटर्मिनेशन कहते हैं। एक बार यह काम हो गया तब अलग अलग समय पर ऑर्बिट मैन्यूवरिंग करनी होगी ताकि आदित्य उसी जगह पर हमेशा बना रहे। Aditya L1 mission की प्रोजेक्ट डायरेक्टर निगार साजी ने एक इंटरव्यू में बताया कि ये मिशन सिर्फ सूरज की स्टडी करने में मदद नहीं करेगा, बल्कि करीब चार सौ करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट और तूफानों की जानकारी भी देगा, जिससे भारत के पचासों हजार करोड़ रुपए के पचासों सैटेलाइट को सुरक्षित किया जा सकेगा। जो भी देश इस तरह की मदद मांगेगा उन्हें भी मदद की जाएगी। ये प्रोजेक्ट देश के लिए बेहद जरूरी है। इस सैटेलाइट के सोलर अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप ने सूरज की पहली बार फुल डिस्क तस्वीर भी ली थी। ये सभी तस्वीरें दो सौ से चार सौ नैनोमीटर वेवलेंथ की थी, यानी आपको सूरज ग्यारह अलग अलग रंगों में दिखाई देगा। इस पेलोड को बीस नवंबर दो हज़ार तेईस को ऑन किया गया था। इस टेलीस्कोप ने सूरज के फोटोस्फीयर और क्रोमोस्फीयर की तस्वीर ली है। फोटोस्फीयर मतलब सूरज की सतह और क्रोमोस्फीयर यानी सूरज की सतह और बाहरी वायुमंडल कोरोना के बीच मौजूद पतली परत क्रोमोस्फीयर सूरज की सतह से दो हज़ार किलोमीटर ऊपर तक होती है। इससे पहले सूरज की तस्वीर छह दिसंबर दो हज़ार तेईस को ली गई थी, लेकिन वह पहली लाइट साइंस इमेज थी। लेकिन इस बार फुल डिस्क इमेज ली गई है, यानी सूरज का जो हिस्सा पूरी तरह से सामने है उसकी फोटो इन तस्वीरों की मदद से वैज्ञानिक सूरज की स्टडी से कर पाएंगे। बता दें, Aditya-L1 भारत की पहले अंतरिक्ष आधारित ऑब्जर्वेटिव है और यह सूरज से इतनी दूर तैनात होगा कि उसे गर्मी तो लगे लेकिन खराब ना हो, क्योंकि सूरज की सतह से थोड़ा ऊपर यानी फोटोस्फीयर का तापमान करीब पाँच हज़ार पाँच सौ डिग्री सेल्सियस रहता है। केंद्र का तापमान एक दशमलव पाँच शून्य करोड़ डिग्री सेल्सियस रहता है। ऐसे में किसी यान या स्पेसक्राफ्ट का वहां जाना संभव नहीं है।
आपको बता दें Aditya L one spacecraft में क्या करेगा। बता दें सौर तूफानों के आने की वजह, सौर लहरों और उनका धरती के वायुमंडल पर क्या असर होता है। आदित्य सूरज के कोरोना से निकलने वाली गर्मी और गर्म हवाओं की स्टडी करेगा। सौर हवाओं के विभाजन और तापमान की स्टडी करेगा। सौर वायुमंडल को समझने का प्रयास भी करेगा। Video desk Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।